हेलो और नमस्कार मैं आपके साथ अंजीर शर्मा आज के इस न्यू व्लॉग में जूर रखी हूँ और में नाम है अंजीर शर्मा और यह मेरा गाउंखेतु और विरोखाल के छोटे से गाउंखेतु मैं वहाँ से ब्लॉग करती हूँ और यह है मेरा गाउं बहुत छोटा से जादा बड़ा भी नहीं है बहुत सारा तो प्लान हो रखा है तो तोटा घर देख सकते हैं बहुत पुनाना घर है तूट गया और अब देखें वचे फाने में खेर रहे हैं और कद बारिष होए तो आज भात हरा भरा हो रखा है भी सुंदर बहुत मस लग रहा है एकदम देभ भून उत्रखण बहुत सुंदर लग रही है बहुत हर्याली आ चुकी है बारिश के बहुत दिनों के बारिश हुए तो अब बहुत हरा भ्यों रख है और वह स्वेता और सौरब जो पाने में खेर गए और यहां चंदा मामा भी आ चुके है साम हो गई है और चंदा मामा भी निकल गए और आज बारिश तो बता रखी थी बट बारिश नहीं आई क्या पता आ जाए बता तो रखी है यहां देखिए यह मक्का का खेत जिसको बोलता है गडवाली मुंगरी और लोगों के खेत में इतनी बड़ी मुंगरी हो गई कुछ मैनों के बाद बड़ी हो जाएगी फिर तब मुंगरी खाएंगे और लोगों ने अपने खेत में चंदी में बैल बान रिखे है और धुआ लगा रखा है जिससे मचर उन्हें ना काटे और और यह हैं हमारे गौ के सामने यह गाउं न आपूरी है और उदर तो दूर दूर गूहीं पता नी बहुत सारे गाउं अधर वहां देखो बाद अईसा लगए जैसे बाद नीच आ गए होंगे देखो बहुत ही सुन्दा लग रहा और तो यह आपर शुटा रानी दास करते हुए तुम्हें मार खाए रहा है तुम्हें मार खाए रहा है जिए वे तो इतोने महांसा में सिन आजाए बहुती थन्ड़ में तो इतोने गभी आप गिर्ण में आके आसलाइक एसलाइक अपॉर्ण घम को डेखे घोड़ाएं अच्छा रखा लें वहां जो कि तो इतना अच्छा रखें पर आप जोड़ाऊं जोड़ा के तो आप्को भ ब्रेंडा बहुत ही अच्छा और बाकी चलो तो इसी के साथ मैं आज का अपना व्लॉग यहीं पर बंद करते हूं आशे करते हूं कि आपको मेरा व्लॉग पसंद आया होगा और लाइक कमेंट एंड शेयर एंड सुस्क्राइब जरूर करिए संद्यमिनन बैंड खेतु को और इसी के साथ इजाद दीजिए फिर मिलेंगे आपके साथ एक नए व्लॉग में और बाए टाटा ख्या रखे खुश रहीए